Hello friends, I am Tanisha Gangrade and you are watching TG Agri. Friends, आज हम लोग Plant Quarantine के बारे में बात करते हैं, जिसे हम पादप संगरोध भी कहते हैं। देखिए, अभी कोरोना का पीरियड गया तो हम Quarantine को तो बहुत ही अच्छे से जानते हैं। एक्चुअली हमने भी अप्लाई किया है इसे, तो हम इस वर्ड से बहुत ही ज़्यादा जुड़े हुए हैं। तो अभी तक हमने ह्यूमन Quarantine के बारे में देखा था, एनिमल Quarantine के बारे में सुना था, पर आज हम बात करते हैं Plant Quarantine के बारे में कि Plant Quarantine क्या होता है, इसमें क्या क्या रूल्स है, इसके क्या क्या रेगुलेशंस है, क्या क्या होता है, कौन कौन से सर्टिफिकेट इशू होते हैं, तब जाके चीज़ें आती हैं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। इस वीडियो में से बहुत ही सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आने वाले हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आज हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं उसकी एक छोटी सी आउटलाइन देखते हैं, फिर हम अपनी वीडियो शुरू करेंगे। तो हम सबसे पहले जानेंगे कि Plant Quarantine क्या होता है, इंडिया में Plant Quarantine की क्या हिस्ट्री है, हम देखेंगे कुछ फॉरेन डिसीज जो बाहर से इंट्रोड्यूस हुई है, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या है, Types क्या है, मेथड्स और Plant Quarantine की क्या क्या प्रोसीजर्स होती है। फिर उसकी इंस्पेक्शन प्रोसीजर्स, ट्रीटमेंट देखेंगे, Phytosanitary certificate जो कि बहुत इंपॉर्टेंट सर्टिफिकेट होता है, इसके बारे में देखेंगे, Plant Quarantine स्टेशन कहाँ कहाँ है, उसकी कौन कौन सी एजेंसीज है, DPPQS, NBPGR कहाँ है, इनके क्या रोल्स है, मेरिट एंड डीमेरिट, और लास्ट में हम सक्सेसफुल मैनेजमेंट देखेंगे Plant Quarantine का। तो ओवरऑल आज की हमारी आउटलाइन है और हम इसी सभी टॉपिक्स पर आज हम बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Plant Quarantine, देखिए Plant Quarantine का मतलब क्या होता है। जैसे कि हम Quarantine का मतलब तो जानते हैं, क्या होता है Quarantine का मतलब, आइसोलेशन में रहना। इसका मतलब क्या होता है कि अगर हमें कोई भी डिसीजेस है या कुछ भी है तो वो दूसरों पर ना फैले। जैसे कि हम कोरोना में थे कि अगर किसी एक पर्सन को भी डिसीज़ होती है तो हम क्या करते हैं, उसको आइसोलेशन में रखते हैं। क्यों? क्योंकि वो जो पर्टिकुलर उस पर्सन को डिसीज़ हुई है वो दूसरे में ना फैले और उसको ही आइसोलेशन में रहते हुए वो सही हो जाए, ठीक है, तो वैसे स्प्रेड नहीं हो पाती है। तो जैसे एनिमल्स का Quarantine होता है, एनिमल्स को आइसोलेशन में रखते हैं। हमने कोरोना में देखा कि बहुत मतलब ह्यूमंस को भी हमने Quarantine में रखा था, हमने फोर्टीन फोर्टीन डेज, कभी तो दो दो वीक्स, तीन तीन वीक्स हम Quarantine में रहे हैं। तो उसी तरह प्लांट्स को भी Quarantine में रखा जाता है। अब क्वेश्चन is कि हम प्लांट्स को Quarantine में क्यों रखते हैं। देखिए, सपोज कि अगर हम जब भी कोई new material, new genetic source या किसी भी प्लांट को, कोई भी न्यू क्रॉप को, न्यू वैरायटी को एक कंट्री से दूसरी कंट्री या एक स्टेट से दूसरी स्टेट में हम इंट्रोड्यूस करते हैं, तो ऑब्वियसली अब वो जो प्लांट आ रहा है तो सिर्फ प्लांट तो आएगा नहीं, है ना, उसके साथ डिसीजेस भी आ सकती है, उसके साथ कोई पेस्ट भी आ सकता है। तो वो डिसीजेस और पेस्ट हमारी कंट्री में या हमारे स्टेट में आके नहीं फैले, तो उसको हम क्या करते हैं, आइसोलेशन में रखते हैं, उसको हम चेक करते हैं, पूरी तरीके से एग्जामिन करते हैं। अगर कुछ होता है तो हम उसको क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं और फिर क्या करते हैं, हम उसको अप्लाई करते हैं अपनी फील्ड्स में, ताकि उसकी वजह से हमारे यहाँ जो ऑलरेडी वैरायटीज़ या ऑलरेडी जो प्लांट्स अवेलेबल है उसको प्रॉब्लम ना हो, या फिर ये जो डिसीजेस है हमारी कंट्री में ना फैले। ठीक है, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि Quarantine क्यों होता है, क्या होता है और क्या इसका मतलब है। ठीक है, तो Quarantine का मतलब ही होता है आइसोलेशन में रखना या फिर 40 डेज के आइसोलेशन में रखना। देखिए यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए Plant Quarantine में कितने दिन का आइसोलेशन होता है, डायरेक्टली डेज पर क्वेश्चन पूछते हैं, तो याद रखिएगा 40 डेज का या आप बोल सकते हैं 3 वीक्स का आइसोलेशन होता है। ठीक है, अब इसकी डेफिनेशन है, जैसे मैंने आपको बताया था कि क्या है, लीगल रेस्ट्रिक्शन है मूवमेंट पे, आ, मतलब एग्रीकल्चरल कमोडिटीज के मूवमेंट पे एक रेस्ट्रिक्शंस लगा देते हैं। ठीक है, किसी भी चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए। ठीक है, तो हम समझ में आ गया कि Plant Quarantine क्या है और इसकी डेफिनेशन क्या है। ओके, अब हम बात करते हैं इंडिया में इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी और इसकी क्या हिस्ट्री रही है, क्योंकि यहाँ से भी बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट एक्ट जो है 1914 का destructive insect and pest act, जो अभी भी एप्लीकेबल है और इस एक्ट के अकॉर्डिंग ही हमारे यहाँ Plant Quarantine के रूल्स बने हुए हैं जो अभी भी लागू है। ठीक है, तो वो कब आया था, 1914 में आया था destructive insect and pest act. इसका फुल फॉर्म भी पूछा जाता है तो आप याद रखिएगा। फिर 1946 में आया था, उसके बाद plant quarantine process of exotic germ plasm initiated at R I, जो I R I में स्टार्ट हुआ था सबसे पहले, कि जो भी एग्जॉटिक जर्म प्लाज्म बाहर से आते हैं उसकी Plant Quarantine प्रोसीजर। फिर बाद में ये शुरू हुआ था एंटेमोलॉजी और प्लांट पैथोलॉजी के लिए, है ना। उसके बाद उसकी जो नई यूनिट बनी थी, डिवीजन बना था निमेटोलॉजी के लिए, और आखिरी में 1976 में NBPGR का सेटअप हुआ। और फिर Plant Quarantine की पूरी जो ड्यूटी है वो किसके पास आ गई, NBPGR का। मतलब अब जो भी उसका हेड है, जो भी इंडिया में उसका मेन रोल देखता है या उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाता है, तो वो कौन करता है, NBPGR। ठीक है, तो ये हमने देखी history of plant quarantine in India. Okay, अब हम बात करते हैं कि introduction of foreign diseases in India. मैंने आपको बताया था कि क्या होता है कि बाहर से डिसीज आती है, तो इसीलिए ये ज़रूरी है क्योंकि पहले हमारे यहाँ बहुत सारे डिसीजेज आ चुकी है जो अभी काफ़ी ज़्यादा हम लोगों के लिए प्रॉब्लमेटिक होती है या वो कभी भी एपिडेमिक कॉज कर देती है। ठीक है, जैसे लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो 1883 में कहाँ से आई थी? यूरोप से। लीफ रस्ट ऑफ कॉफी 1879 से 1880 श्रीलंका से आई थी। ठीक है, flag smut of wheat 1906 Australia से आया था। Downy mildew of grape vine 1910 में यूरोप से आया था। डाउनी मिल्ड्यू ऑफ कुकुरबिट्स 1910 में श्रीलंका से आया था। तो कौन सी डिसीज कौन से ईयर में आई है और कौन सी कंट्री से आई है ये आपको याद होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए, क्योंकि एग्जाम में यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं। ओके, उसके बाद हम देखते हैं Plant Quarantine के ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। तो देखिए, हम Plant Quarantine के ऑब्जेक्टिव तो हमने डिस्कस करे थे जब हमने बताया था, तो हमने क्या बताया था कि सबसे पहले क्या करता है, prevent and control of dangerous pest into the country. सबसे पहले हमारा ऑब्जेक्टिव तो होता है कि कोई भी डेंजरस पेस्ट हमारे कंट्री में नहीं आना चाहिए। ठीक है, सेकेंड है ये लोकल और फॉरेन ट्रेड को भी क्या करता है, फैसिलिटेट करता है, बढ़ावा देता है। ठीक है, क्योंकि अगर कोई चीज़ अच्छे से होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, मतलब without any disease, without any pest, तो ट्रेड और बढ़ेगा ना, है ना। और लास्ट में क्या करता है, control and reduce crop loss due to pest infestation. Obviously अगर हमने पेस्ट को पहले ही रोक दिया तो हमारा क्रॉप लॉस और कंट्रोल हम कर सकते हैं, हमको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। अदरवाइज तो हम जानते हैं कि एपिडेमिक भी आ सकती है। ओके, तो ये हमारे मेन ऑब्जेक्टिव्स है किसके, Plant Quarantine के। ओके, अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ Plant Quarantine. तो मेनली तीन टाइप के Quarantine होते हैं, एक डोमेस्टिक या लोकल Quarantine, दूसरा नेशनल Quarantine और जो तीसरा है वो फॉरेन Quarantine. ठीक है, तो डोमेस्टिक और लोकल Quarantine तो नाम से ही समझ में आ रहा है कि जब हम एक स्टेट से दूसरे स्टेट में अगर हम वहाँ पे प्रिवेंट करते हैं या एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाने में अगर हम उसमें Quarantine लॉज लगा रहे हैं, उसको Quarantine कर रहे हैं, तो उसको डोमेस्टिक कर कहते हैं। नेशनल बोले तो नेशनल का मतलब होता है एक कंट्री से जब दूसरे कंट्री में जाते हैं, ठीक है, और वहाँ पे जो भी रूल्स होते हैं अप्लाई होते हैं तो उसको हम बोलते हैं national quarantine. What do you mean by foreign quarantine? जो इंटरनेशनल एजेंसीज के थ्रू रेगुलेट होते हैं तो उसे हम कहते हैं फॉरेन Quarantine. अब डोमेस्टिक Quarantine किसके थ्रू रेगुलेट होते हैं? तो agricultural pest and diseases act जो था उसके थ्रू रेगुलेट होते हैं। नेशनल Quarantine जो बहुत इंपॉर्टेंट Quarantine है, ठीक है, वो किसके द्वारा रेगुलेट होता है? ये destructive insect and pest act जो 1914 में आया था, उसके थ्रू हम नेशनल Quarantine को रेगुलेट करते हैं और उसको मेंटेन करते हैं। तो ये अभी हमने क्या देखा, types of plant quarantine. Okay, अब हम देखते हैं Plant Quarantine की क्या मेथड होती है। सबसे पहले आता है कंप्लीट एम्बेरगोस, पार्शियल एम्बेरगोस। देखिए एम्बेरगोस का मतलब क्या होता है कि पूरी तरीके से रेस्ट्रिक्शंस लगा देना, पूरी तरीके से ट्रेड पे रेस्ट्रिक्शंस लगा देना। जब एक कंट्री देख लिया कि हम सपोज कि जैसे कोई आइटम हमारे पास कोई वैरायटी श्रीलंका से आ रही है, ओके, तो जब हमने देखा कि यार ये वी वन वैरायटी श्रीलंका से आ रही है पर इसमें बहुत पेस्ट है, इसमें एक ऐसा पेस्ट है जो हमारे अगर इंडिया में आया तो पूरी तरीके से हमको लॉस कर देगा, तो हम क्या करते हैं, पूरी तरीके से क्या लगाते हैं, रेस्ट्रिक्शंस लगा देते हैं कि हम उसे नहीं करेंगे, तो उसको क्या कहते हैं, कंप्लीट एम्बेरगोस। अगर पार्शियली कोई चीज़ हो रही है तो उसे हम कहते हैं पार्शियल एम्बेरगोस। और क्या क्या मेथड्स है, inspection and treatment and point of origin. भैया अगर हमें कोई चीज़ बेचना है या हम किसी को कोई गिफ्ट दे रहे हैं तो हम उसको पहले इंस्पेक्ट करेंगे ना, हम कोई चीज़ ख़राब थोड़ी देते हैं किसी को भी, या कोई भी चीज़ कोई किसी को डिसीजेस या पेस्ट वाली क्यों देगा, है ना। उसके बाद इंस्पेक्शन, फिर उसको सर्टिफिकेशन देंगे, ठीक है, फिर जहाँ पे एंट्री होती है वहाँ उसका इंस्पेक्शन होगा। फिर क्या होता है, utilization of post entry quarantine measures, कि एंट्री के बाद भी Quarantine के मेजर्स होते हैं जो हमें क्या करना होता है, फॉलो करना होता है। ओके, ठीक है, अब हम देखते हैं कि इसकी क्या प्रोसीजर्स है, कैसे कैसे इसको अप्लाई किया जाता है। अगर हमें आ, कुछ लाना है या कुछ देना है तो आ, मतलब कोई कोई न्यू वैरायटी, न्यू प्लांट हमको अगर बाहर से लाना है या इंडिया से बाहर जाना है तो उसकी क्या क्या प्रोसीजर्स होगी। ठीक है, तो इंडिया में इसकी क्या प्रोसीजर है, सबसे पहले हम एप्लीकेशन एक सबमिट करते हैं इंपोर्टर को या एक्सपोर्टर को, फिर वह एप्लीकेशन रजिस्टर्ड होगी, Plant Quarantine सेक्शन में जाएगी, वहाँ से अगर Quarantine ऑफिसर ने असाइन करा फिर उसे इंस्पेक्शन करेंगे। ठीक है, इंस्पेक्शन करने के बाद क्या होता है, उसको जो भी सस्पेक्टेड अगर कोई सैंपल मिल गया सपोज कि नहीं इसमें हमें लग रहा है कि इसमें कुछ है, तो उसको क्या करते हैं, उसको लैब में रखते हैं जब तक वो पूरा सही नहीं हो जाता या पेस्ट फ्री डिसीज फ्री नहीं हो जाता तब तक उसको रखते हैं। फिर उसकी एक रिपोर्ट सेंड करते हैं, फिर उसको वेरीफाई करते हैं और फिर Phytosanitary certificate को इशू करते हैं कि हाँ अब इस प्लांट में, इस वैरायटी में कोई भी पेस्ट या डिसीज नहीं है। ठीक है, अगर यहाँ जैसे इंस्पेक्शन किया और यहीं पे पता पड़ गया कि हाँ यहाँ पे कोई डिसीजेस नहीं है, तो वो डायरेक्टली क्या हो जाता है, उसको Phytosanitary certificate का इशू कर देते हैं। पर अगर सपोज अगर वहाँ पे कुछ मिल जाता है तो फिर इसको इतनी सारी प्रोसीजर से गो थ्रू होना पड़ता है। ठीक है, तो ये रही procedures for plant quarantine in India. Okay, अब हम बात करते हैं इंस्पेक्शन प्रोसीजर्स इन स्टेशन। तो ऑब्वियसली देखिए, अगर हम डिसीजेस की बात करते हैं तो बहुत अलग अलग होती है। कैसे होती है, जैसे कुछ फंगस कॉज करती है, कुछ डिसीजेस बैक्टीरिया कॉज करती है, कुछ वायरस, कुछ निमेटोड्स के थ्रू होती है। तो इनकी जो मेथड्स है, इनको इंस्पेक्ट करने की मेथड भी ऑब्वियसली अलग अलग होती है, ठीक है। अब जैसे निमेटोड, गॉल स्मर्ट, इंसेक्ट के जो एग्स है वो तो हम विजुअली देख सकते हैं कि हाँ, तो उसको visual inspection. Stem eelworm को हम सेडिमेंटेशन, जिसको हम बर्मन फनल टेस्ट भी कहते हैं, ठीक है। सीड बोर्न फंगस या बैक्टीरिया को हम incubation test, blotter agar test के थ्रू देख सकते हैं। Seed borne bacteria, virus, fungi को हम ग्रो आउट टेस्ट के थ्रू देख सकते हैं, ठीक है। फिर हम उसमें इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी टेस्ट, कुछ सेरोलॉजिकल मेथड्स भी होते हैं जैसे एलिसा, डीबा, एग्लूटिनेशन टेस्ट और ऐसे भी जैसे पीसीआर वगैरह भी ऐसे कुछ टेस्ट होते हैं जिसके थ्रू हम स्टेशन पे ही उसको एक बार इंस्पेक्ट कर लेते हैं कि इसमें कुछ पेस्ट या इसमें कुछ डिसीजेस लगी हुई तो नहीं है। ओके, तो अब हम आगे देखते हैं क्या है Plant Quarantine ट्रीटमेंट्स। अभी तो हमने देखा कि हमने उसको इंस्पेक्ट कर लिया। अब सपोज कि अगर आपको वहाँ मिल गया कि हाँ इसमें पेस्ट लगा है या इसमें कोई डिसीजेस है, तो आप उसके लिए कैसा कैसा ट्रीटमेंट दोगे। तो अगर उसमें फंगस का इफेक्ट है तो आप उसमें फ्यूमिगेशन करोगे, ठीक है। उसके लिए अपन अलग अलग केमिकल यूज़ करते हैं जैसे मिथाइल ब्रोमाइड, HCN, EDCT, ठीक है। उसके बाद आप उसमें हीट ट्रीटमेंट देते हो, ठीक है। जैसे पटेटो ट्यूबर में अगर निमेटोड्स के अगेंस्ट देना है तो आप उसको 15 टू 30 डिग्री सेल्सियस 5 मिनट के लिए रखोगे। क्राइसेंथेमम में उसको 48 डिग्री सेल्सियस के लिए रखोगे। It means कि हम जानते हैं कि अगर कोई भी पेस्ट या डिसीज लगती है तो हम उसको हीट ट्रीटमेंट भी देते हैं। ओके, इसके अलावा हम टिश्यू कल्चर करते हैं, केमिकल स्प्रे से ट्रीटमेंट करते हैं या कोल्ड ट्रीटमेंट भी करते हैं, ताकि जितने भी हमारे अगर कोई पेस्ट या डिसीजेस उस पर इंस्पेक्ट हुई है तो वो क्या होए, हम उसको कंट्रोल कर सके, है ना। अब हम बात करते हैं Phytosanitary certificates की, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट सर्टिफिकेट्स होते हैं। Phytosanitary certificate के बिना आप ना ही किसी चीज़ को इंपोर्ट कर सकते हो, ना ही किसी चीज़ को एक्सपोर्ट कर सकते हो। जितना इम्पोर्टेंट हमारा डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट होता है ना, या जितनी इम्पोर्टेंट हमारी टेंथ की मार्कशीट होती है ना, समझ लो अगर आपको कोई चीज़ इम्पोर्ट या एक्सपोर्ट करना है ना तो Phytosanitary certificate भी उतने ही इम्पोर्टेंट है। वो उनकी मार्कशीट होती है जिसमें वो ये बता देते हैं कि हाँ ये जो आप प्लांट है या जो भी वैरायटी है, जो भी क्रॉप है आपकी, वो डिसीजेस और पेस्ट फ्री होती है, ठीक है। और ये जो जो हमारे जो Phytosanitary certificates है ये कौन से मॉडल को वो करते हैं, अगर आप बोले कौन से मॉडल को कंफर्म करते हैं, तो जो इंटरनेशनल प्लांट प्रोटेक्शन कन्वेंशन के द्वारा बनाया गया था उसको ये कंफर्म करते हैं, ठीक है। और ये किसी भी मटेरियल को एग्जामिन करने के बाद ही Phytosanitary certificate मिलते हैं। जैसे टेंथ क्लास पढ़ने के बाद ही आपको टेंथ क्लास का रिजल्ट मिलता है ना, वैसे ही ये आपको उसके बाद ही उसको पूरा एग्जामिन किया जाता है, पूरा देखा जाता है, विजुअलाइज किया जाता है, उसके बाद ही आपको Phytosanitary सर्टिफिकेट्स मिलते हैं। Issuance must be done within fourteen days prior to shipment of materials. Okay, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि Phytosanitary सर्टिफिकेट्स क्यों इतने इंपॉर्टेंट है, क्योंकि विदाउट इस सर्टिफिकेट्स के बिना आप कुछ भी इंपोर्ट या एक्सपोर्ट नहीं करवा सकते, ठीक है। वो बैन लगा देता है कंट्री पर कि आप इसे नहीं कर सकते, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन थोड़ा वो आ, पूछा भी पूछ सकते हैं, थोड़ा सा घुमा के क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। तो एक बार Phytosanitary सर्टिफिकेट्स के कॉन्सेप्ट को अच्छे से देखिए, बहुत सिंपल है, पर अगर एग्जाम को हमें घुमाना है ना तो वो हमें किसी भी तरह घुमा सकता है, पर हमें भी ऐसा सोच के रखना है कि हम नहीं घूमेंगे, आप हमें कितना भी ट्राई कर लो। ओके, तो चलिए अब हम आगे देखते हैं आगे क्या क्या है। Plant quarantine station in India, तो इंडिया इंडिया में कौन कौन से और कितने Plant Quarantine स्टेशन है, तो टोटल 73 Plant Quarantine स्टेशन है। कहाँ कहाँ पर है, तो जैसे जितने भी एयरपोर्ट्स होते हैं, सी पोर्ट्स होते हैं या लैंड फ्रंटायर्स होते हैं, वहाँ पे मतलब जैसे जो भी चीज़ एयरपोर्ट के थ्रू आती है तो वहाँ पे एक Plant Quarantine स्टेशन हो गए। सी के थ्रू आती है तो सी पोर्ट्स पर इसके स्टेशंस होते हैं। लैंड फ्रंटायर जहाँ भी मतलब हमारी बॉर्डर्स होती है ना, ठीक है, जो भी ऐसे बॉर्डर्स हम कनेक्ट में रहते हैं, जो भी ऐसे स्टेट्स रहते हैं वहाँ से आते हैं, तो वहाँ पे भी लैंड फ्रंटायर्स के आ, में Plant Quarantine स्टेशंस होते हैं कि कोई भी चीज़ बिना एग्जामिन के थ्रू नहीं आना चाहिए। इसलिए हमारे देश में हर जगह Plant Quarantine के स्टेशंस बने हुए हैं। ओके, तो अब हम देखते हैं कि इंडिया में कौन कौन सी ऐसी एजेंसीज इन्वॉल्व है। क्या सिर्फ NBPGR इसमें इन्वॉल्व है या कोई दूसरी एजेंसीज भी Plant Quarantine में इन्वॉल्व है? तो देखिए इसमें सबसे पहले जो इन्वॉल्व है वो है directorate of plant protection quarantine and storage जो फरीदाबाद में है। Crop specific research institute of Indian council of agricultural research ICAR का, head of plant pathology division of states of agriculture university, जितनी भी स्टेट एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी है उनका जो है प्लांट पैथोलॉजी का जो भी हेड रहते हैं, डिपार्टमेंट्स होते हैं वो। उसके बाद state agricultural and horticultural departments, ये सभी क्या हैं उनकी एजेंसीज हैं। ये सभी किस में इन्वॉल्व होते हैं, Plant Quarantine में इन्वॉल्व होते हैं। ओके, उसके बाद हम देखते हैं कि इसके अलावा जो जो मेन एजेंसीज होती है वो तीन एजेंसीज है, ठीक है। Quarantine की मेनली तीन एजेंसीज है।
सबसे पहले NBPGR, जिसको फुल फॉर्म है National Bureau of Plant Genetic Resource, New Delhi में है। उसके बाद है फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट जो कि देहरादून में है, और उसके बाद है बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया, है ना। तो देखिए NBPGR का किस किस में चीज़ें, तो जितनी भी हॉर्टिकल्चरल प्रोपेग्यूल्स होते हैं और एग्रीकल्चरल क्रॉप स्पीशीज जो भी होती है ना, अगर उनके Quarantine की बात करें तो वो उसका देखने का काम किसका होता है, मेनली NBPGR का होता है, ठीक है। उसके बाद जितना भी फॉरेस्ट ट्रीज के जो प्रोपेग्यूल्स है, ठीक है, अगर फॉरेस्ट ट्रीज से जो भी काम है, जो भी उसके Quarantine प्रोसीजर्स है, जो भी Quarantine मेथड्स है या एजेंसीज है, उसमें उसके लिए कौन इन्वॉल्व है, फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट देहरादून। उसके बाद बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया, जैसे कि जितनी भी रिमेनिंग स्पीशीज, अब रिमेनिंग में क्या होएगा, जितनी भी हमारी मेडिसिनल प्लांट हो गई, ठीक है, जितने भी हमारे बॉटनिकल दूसरे ऐसे प्लांट होते हैं, इंपॉर्टेंट प्लांट्स होते हैं, तो उनके लिए कौन सी एजेंसी इन्वॉल्व है, तो वो है बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ठीक है। तो यहाँ से भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बताइए कि कौन सी एजेंसीज कौन कौन से प्लांट के लिए रिस्पॉन्सिबल है, क्रॉप्स के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, फॉरेस्ट ट्रीज के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, या मेडिसिनल क्रॉप के लिए कौन सी रिस्पॉन्सिबल होती है, ठीक है। अब यहाँ पे बात कर ही गई है कि इसमें कितना टाइम लगता है, तो हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि इसमें मेनली 40 डेज का टाइम लगता है Plant Quarantine में, या फिर एटलीस्ट थ्री वीक्स तो लगते ही हैं। NBPGR को तीन वीक तो वो लेता ही है देखने के लिए, उसको एग्जामिन करने के लिए, फिर ही वो बाहर क्या करता है, अलाउ करता है कि हाँ अब आप ले जा सकते हैं। ओके, अब हम आगे देखते हैं कि आगे क्या है। तो pest and diseases under domestic quarantine regulations in India. इसके पहले हमने देखे थे कि डिसीजेस जो बाहर से आई है, मतलब नेशनल देखा था, ठीक है। अब हम देखते हैं डोमेस्टिक Quarantine किस किस को दिया गया है, ठीक है। तो फ्लूटेड स्केल आइसिया परचेसाई, ठीक है, जिसके लिए कौन कौन कहाँ से रेस्ट्रिक्टेड है वो, कर्नाटका, तमिलनाडु और केरला में। सेंजोस स्केल नोटिफिकेशन कब मिला था उसको, 1953 में, वो कहाँ पे रेस्ट्रिक्टेड है, जम्मू कश्मीर में। पटेटो वार्ड दार्जिलिंग हिल्स में, एप्पल स्केप हिमाचल प्रदेश में, पटेटो सिस्ट निमेटोड तमिलनाडु में, और कॉफ़ी बेरी बॉरर वो कहाँ है, नीलगिरी डिस्ट्रिक्ट में, सॉरी निगिरी डिस्ट्रिक्ट में, तमिलनाडु में, ठीक है। तो ये भी आप एक बार देख लीजिएगा, क्योंकि कभी कभार कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है, जो इंपॉर्टेंट होती है ना, जैसे पटेटो वार्ड का तो बहुत बार पूछा जाता है और बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा जाता है, तो ये तो एक बार देख लीजिएगा, ठीक है।
तो अभी हमने नेशनल भी देख लिया कि किस चीज़ में Quarantine, सॉरी नेशनल से हम मतलब बाहर से फॉरेन से कौन कौन से डिसीजेज आई थी। हमने डोमेस्टिक क्वारंटाइन्स भी देख लिया कि हमने किस किस चीज़ों को डोमेस्टिकली रेस्ट्रिक्टेड किया है। ओके, अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे हम देखते हैं directorate of plant protection quarantine and storage, मतलब वो जो हमारा मेन एजेंसी है वो कहाँ स्टेब्लिश है, उसका हेडक्वार्टर क्या है, क्या फंक्शंस है, उसके क्या मैंडेट्स है। ठीक है, तो सबसे पहले ये 1946 में स्टेब्लिश हुई थी under department of agricultural and cooperation में। इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? फरीदाबाद हरियाणा में। ठीक है, उसके बाद इसके फंक्शन की करें बात करें तो देखिए जो NBPGR है ना, वहाँ पे कोई नई वैरायटी आ रही है, नहीं नया कुछ भी आ रहा है तो वो कौन करता है? वो उसका काम होता है NBPGR का, उसको कंट्रोल करना, इंस्पेक्ट करना। पर कभी कोई भी चीज़ बल्क में आ रही है, ठीक है, तो बल्क में अगर आ रही है और फिर उसको कंट्रोल करना, विजुअलाइज करना, इंस्पेक्ट करना, कोई भी काम वो कौन करेगा? DPPQS। ठीक है, तो अगर बल्क में आ रही है, ऐसा भी पूछा जा सकता है आपसे कि बल्क में आ रही है तो कौन करेगा? नॉर्मली एज एन मतलब कोई इंट्रोड्यूस मटेरियल एक दो या कुछ क्वांटिटी में आ रही है तो वो NBPGR करता है। अब इसकी क्या मैंडेट्स है? ये लीगल लीगली प्रिवेंट करता है, eradicate suppression and contamination of exotic pest को क्या करता है? इरेडिकेट करता है। उसके बाद ये क्या करता है? एक्सपोर्टेबल प्लांट्स को सर्टिफाई करता है। ओके, अब हम आगे देखते हैं आगे क्या है। अब हम बात करते हैं NBPGR की, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट हमारी एजेंसी है और इससे बहुत बार हमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले इसका स्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? 1976 में। और याद रखना जो हमने DPPQS की बात करी थी वो कब स्टेब्लिश हुई थी? वो स्टेब्लिश हुई थी 1946 में। ओके, अगर हम इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो वो कहाँ है? न्यू दिल्ली में। अब इसका फंक्शन क्या होता है कि इसका फंक्शन भी वही है कि जो भी बाहर से जर्म प्लाज्म इंट्रोड्यूस हो रहा है उसको क्या करना, उसको देखना, उसको पूरा कंट्रोल करना। अगर उसमें कोई डिसीज़ है, कुछ भी पेस्ट है तो उसको वहाँ पे कंट्रोल करना, प्रिवेंट करना, इंस्पेक्ट करने का पूरा काम किसका होता है? NBPGR का। पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? NBPGR की। अब इनके क्या मैंडेट्स हैं? तो ये एक नोडल इंस्टीट्यूशन की तरह करता है, नेशनल लेवल पर आ, सब चीज़ों को मैनेज करने का काम करता है, जीनोम बेस्ड प्रोफाइलिंग करता है इंडिजिनस और एग्जॉटिक प्लांट जीनो जेनेटिक रिसोर्स के लिए, और ये पूरा ओवरऑल देखता है। ओके, तो अब हम आगे चलते हैं, आगे हम देखते हैं कि जो NBPGR है उसके क्या-क्या काम है। देखिए यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है। ओके, तो आप इसको बहुत ध्यान से देखिएगा कि NBPGR के तो ऐसे बहुत सारे काम हुए, तो इसके मेन कौन-कौन से डिविजन्स में ये डिवाइडेड है, तो इसके क्या-क्या काम से, तो प्लांट एक्सप्लोरेशन कलेक्शन का, Plant Quarantine का, germ plasm evaluation, germ plasm conservation and genomic resources. ठीक है, उसके बाद इसके रीजनल स्टेशंस कहाँ हैं, तो इसके रीजनल स्टेशन से अकोला में, भोवाली, कटक, हैदराबाद, जोधपुर, रांची, शिलोंग, शिमला, श्रीनगर एंड थ्रिसुर एंड थ्रिसर। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कभी कभार यहाँ से भी क्वेश्चंस पूछे जाता है। ठीक है, तो ये रहा हमारे NBPGR के बारे में। ओके, हमने देखा था कि NBPGR कहाँ है, NBPGR है न्यू दिल्ली में, जो हमारा ICR का जो पूसा का जो पूरा वो है ना सेटअप, वहीं पर ही है NBPGR का हेडक्वार्टर। ओके, अब हम बात करते हैं कि Plant Quarantine के क्या मेरिट्स हैं। तो आप खुद ही सोचिए ना कि क्या मेरिट्स हो सकते हैं। तो सबसे पहले कि हम जानते हैं कि अगर Plant Quarantine हुआ है, Quarantine का मतलब भाई हम कोई डिसीज आने से बचा रहे हैं। सबसे पहले तो हमारे दिमाग में कोरोना आ जाता है, Quarantine, Quarantine मतलब कोरोना डिसीज, एक नई बीमारी से प्रिवेंशन मिलता है। सबसे पहले क्या करता है ये, न्यू डिसीज से प्रिवेंट करता है। ठीक है, और ये आइसोलेट और लोकलाइज मतलब जो भी डिसीजेस है उसको एक नई लोकेलिटी में आने से क्या करता है, पूरी तरीके से बचा देता है। और ये इंटरनेशनल ट्रेडिंग में क्या करता है, हेल्प करता है। ठीक है, कि जैसे अगर आपने सैनिटरी और Phytosanitary certificates वगैरह दे दिए हैं, फिर आप इजीली एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर सकते हो, फिर एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। ओके, अब उसके बाद अगर हम डीमेरिट्स देखें तो ऐसे क्या क्या डीमेरिट्स है, तो सबसे पहले बताइए जो एयरबोर्न डिसीज होती है उसमें Plant Quarantine का हम क्या करेंगे। भैया एयरबोर्न डिसीज तो एयर के थ्रू फैल रही है, तो वो तो आप कितना भी उसमें सर्टिफिकेट दीजिए, आप उसमें इंस्पेक्ट कीजिए, कितना ही Quarantine में रख लीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, डिसीज़ होना है तो वो तो होकर ही रहेगी। ठीक है, फिर ये थोड़ा सा जो फॉरेन और डोमेस्टिक ट्रेड है उसमें कुछ ना कुछ डिस्टरबेंस तो क्रिएट कर ही देता है। अब सपोज कि कोई डिसीज्ड वाला प्लांट है, डिसीज्ड वाला कुछ भी चीज़ है, तो हम मना कर देंगे ना, हम नहीं लेंगे या ना ही हमसे कोई लेगा, तो ट्रेड में कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम्स आते ही हैं इसकी वजह से। ठीक है, और नॉन टेम्परेट एरियाज में Quarantine लॉस की ज़रूरत नहीं पड़ती। ठीक है, उसके बाद क्या है कि lack of constant and rigid vigilance by inspector headed by strict laws. तो अभी हमने क्या देखा, merits and demerits of plant quarantine. उसके बाद हम देखते हैं कि हमने किस किस चीज़ों का, आई I mean mean, कौन कौन सी डिसीज का सक्सेसफुल मैनेजमेंट किया है Plant Quarantine के थ्रू। तो एप्पल स्केप का, वॉर्ट ऑफ पोटैटो का, मोज़ेक ऑफ बनाना का और लास्ट में बंकी टॉप ऑफ बनाना का, हम इन सभी डिसीज़ का बहुत ही सक्सेसफुल तरीके से मैनेजमेंट कर पाए। ओके, तो फ्रेंड्स आज हमने क्या क्या देखी है, देखिए सबसे पहले हमने Quarantine के बारे में जाना, Quarantine की मेथड्स देखी कि एम्बेरगोस, पार्शियल एम्बेरगोस क्या होता है, इसकी कौन कौन सी एजेंसीज इन्वॉल्व है, NBPGR के बारे में देखा, DPPQS के बारे में देखा, Plant Quarantine सेंटर्स होते कहाँ कहाँ हैं, इनके क्या रोल्स है, NBPGR के क्या क्या फंक्शंस है, Plant Quarantine के अलावा इसके क्या क्या फंक्शंस है। हमने सबसे इंपॉर्टेंट Phytosanitary certificates के बारे में जाना। चलिए मैं आपके क्वेश्चन के बारे में बताती हूँ। वो दो स्टेटमेंट में आया था। स्टेटमेंट वन था कि जो Phytosanitary certificates है वो डिसीज फ्री या पेस्ट फ्री क्रॉप्स को या pest free plant genetic resource को दिया जाता है। सेकेंड स्टेटमेंट था कि जो हमारे Phytosanitary certificate है या जो इंपोर्ट परमिट है वो किसके द्वारा साइन होती है, तो वो आईसीआर के डायरेक्टर जनरल द्वारा साइन की जाती है। तो बताइए क्या ये आईसीआर के डायरेक्टर जनरल द्वारा साइन होगी, क्या ये दोनों स्टेटमेंट सही है? तो नहीं। जो पहला स्टेटमेंट है वो तो सही है कि Phytosanitary certificates तो किसको दिए जाते हैं, डिसीज फ्री प्लांट को या इंसेक्ट फ्री प्लांट को, पर जो Phytosanitary certificate या इंपोर्ट जो परमिट है वो किसके द्वारा ग्रांट की जाती है या किसके द्वारा साइन की जाती है, तो जो एन जो NBPGR के जो डायरेक्टर है ना, ये इनके द्वारा साइन की जाती है, ठीक है, वो ये साइन करते हैं तब जाके चीज़ें आगे बढ़ती हैं। यहाँ पे आईसीआर के डायरेक्टर का कोई भी रोल नहीं होता। तो इस तरह से हमको इस छोटे से टॉपिक में भी क्वेश्चंस को घुमा फिरा दिया जा सकता है। बट I think आज की वीडियो के बाद अगर आपको इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चंस आते हैं, जैसे भी क्वेश्चंस आते हैं, आप इसको बहुत ही अच्छे तरीके से करेंगे। ओके, तो हम इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। पर इससे पहले अगर आपको कोई भी क्वेरीज हो तो आप हमें इंस्टाग्राम पर भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आप हमें यूट्यूब पर भी इस वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपकी जो भी क्वेश्चंस हो, क्वेरीज हो इस टॉपिक से रिलेटेड, कोई दूसरे टॉपिक से रिलेटेड, तो आप हमें पूछ सकते हैं। हमारा टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पर हम डेली क्विज क्वेश्चंस डालते हैं ताकि आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन अच्छे हो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो और आपकी एग्जाम काफ़ी अच्छे से जाए। व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक पेज पर भी हमारे डेली जो है डिस्कशंस चलते रहते हैं, तो आप वहाँ पर भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में हमारी एक वेबसाइट भी है tgagri.weebly.com करके, जहाँ पर आपको एग्रीकल्चर की सभी मटेरियल्स काफ़ी सिस्टमेटिक और अरेंज मैनर में मिल जाएंगे। हमारी जितने भी हमने अभी तक वीडियोस बनाए हैं तो उसकी जितनी भी pdf है वहाँ भी आपको अवेलेबल हो जाएगी। तो आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा, आपके लिए काफ़ी अच्छा रहा होगा। तो हम इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं, पर उससे पहले stay healthy and stay happy. Thank you.